दोबी और कुमार बाच्षा अकबर के राज्य में एक दोबी और एक कुमार रहा करते थी एक दिन दोबी के गधे ने कुमार के आंगन में घुस कर उसके सारे मिट्टि के बर्तक तोड़ डाले धुबी की तरफ से नुकसान भरपाई पाने के बार भी कुमार नाराजी था अगले दिन वहां अकबर बाच्छा के दर्बार में पहुचा आदाब जहापना कहो कैसे आना हुआ जहापना मेरा मित्र जो अभी इरान से लोटा है कह रहा था कि इरान के शाह हमारे देश और देश के लोगों से बहुत खुश है परंतू परंतू क्या लेकिन शाह का कहना है इंदुस्तानी हाती काले और गंदे होते हैं उनकी सेना में वो सफेद और साफ हाती है और जिन पर उन्हें बहुत गर्ब है तो हम क्या करें जहाँ पना इरानी शाह के यहाँ अनेक धोबी है जो दिन में दो बार सभी हातियों को धोते हैं यही कारण है कि उनके हाति सपेद है अक्बर बाच्छा को उस अदमी के इरादे पर शक हुआ हाँ अच्छा तो ये बात है तो एक काम करो हमारे शहर में जितने भी धोबी हैं उन्हें बुला कर हमारे हाथियों को भी रोज साफ करने के लिए कहो जहाँ पना सारे धोबियों को बलाने की जरूरत नहीं है मेरे घर के पास बहुत महनती धोबी रहता है जो इस काम को बहुत हुभी कर सकता है वो अकेला ही काफी है यहाँ बात सुनकर बाच्षा अक्बर का शक निश्चे में बदल गया दरवान इस धोबी को हाजर करो धोबी को बाच्षा के सामने लाया गया देखो सारे हाथी सफेज होने तक उन्हें साफ करो वरना तुम्हें सजा मिलेगी कुमार को देखते ही धोबी समझ गया कि सब कुछ उसी का रचाया हुआ खेल है दोबी हातियों के पास गया उन्हें रगड रगड कर साफ किया लेकिन हाती काले के काले ही रहे गया दूसरे दिन हाती अब तक काले क्यों है? जहापना मुझे लगता है हाथियों को रगणने के लिए यदि एक बड़ा मिट्टी का बरतन मिल जाए तो निश्चित ही हमारे हाथी इरानी शाह की हाथियों से अधिक सफेड हो जाएंगे पाच्छा अकबर जानते थे कि अब धुबी कुमार के पिछे पड़ गया उस कुमार को बोलो इतना बड़ा मिट्टी का बरतन बनाए कि जिसमें हाथी को रखकर धोया जा सके इतना बड़ा बरतन बनाने के लिए कुमार को एक पूरा हपता लगा बरतन बनाकर हाथी के पास ले जाए लेकिन जैसे ही हाती ने उस बर्तन में अपना एक पाव रखा वैसे ही वह बर्तन तूट गया तुमने बहुत ही कच्चा बर्तन बनाया जाओ फिर से एक बहतर बर्तन बना के लाओ कुमार समझ गया कि उसकी चाला की पकड़ी गई है और तुरंती वह बाच्चा की कदमों में गिर पड़ा तुम बहुत ही जूटे और चुकल खोर हो तुमें सजा जरूर मिलेगी शाबाश इसके लिए तुमें निश्चित इनाम दूगा पर मुझे एक बात बताओ कुमार पर भारी पड़ने की है चतुराई तुमें कहां से सूजी नहीं जहापना ये चतुराई मेरी नहीं है मैं तो मदद मांगने बुद्धिमान बिर्बल के पास गया था और उन्होंने ही मुझे यहां सलहा दी बाच्छा अक्बर ने बिर्बल को बुला कर उसकी चतुराई के प्रशंसा के